तो दोस्तों लोन प्लेटफॉर्म से लोन तो काफ़ी सारे लोग आए दिन apply करते रहते हैं। जैसे कि अगर हम बात करते हैं ज़्यादातर लोगों की, तो चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो एम्प्लॉयर हो या फिर कोई भी बिजनेसमैन बंदा हो, लोन हर कोई apply करता रहता है। लेकिन अब अगर हम यहाँ पे कैटेगरी वाइज देखें तो यहाँ पे एजुकेशन के हिसाब से जो student loan है वो बहुत कम मिलता है। क्या टॉपिक student loan के ऊपर नहीं है, टॉपिक इसके ऊपर है कि मिडिल क्लास फैमिलीज़ के पर्सन को, स्पेशली जो लोग सैलरीड पे होते हैं, जिनका खुद का कोई काम नहीं होता, वो किसी के जॉब मतलब जॉब के अंडर काम कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर उनकी लिए जो लोन की फैसिलिटीज़ है इसमें थोड़ा सा भेदभाव हमें देखने को मिलता है, स्पेशली फॉर्मल प्लेटफॉर्म्स पे, जहाँ पे सोचो किसी व्यक्ति को पैसे की ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है और उसको सिर्फ पचास हज़ार रुपये तक का लोन दिया जा रहा है और उसको ज़रूरत अगर दो लाख की है तो मतलब वो बाकी का जो चार गुना पेमेंट है वो कहाँ से जुगाड़ करेगा। तो ये मुसीबत ऐसी जगह पर क्रिएट हो जाती है जैसे कि वेडिंग, मतलब वेडिंग ओकेजन्स हो गए, मेडिकल इमरजेंसी हो गई, या बहुत ज़्यादा ऐसे हाई, बहुत अनसस्पिशियस इमरजेंसी जब इंसान के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं रहता है तो वो लोन ही लेता है बेसिकली। और लोन आज की डेट में हर किसी के लिए एक लाइफ का नीड बन चुका है, क्योंकि आज की डेट में इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई जितनी तेज़ी में बढ़ रही है, लोग अपने फिक्स सैलरी अमाउंट से उस चीज़ को, अपने एक्सपेंस को कंट्रोल नहीं कर पा रहे। और ये हो ही नहीं सकता कि ऐसा लोगों को लोन की नीड ना पड़ती हो। लोग जो है स्पेशली बाकी काम करना, जैसे कि बिजनेस करना या दूसरे काम करने के लिए लोन तो दूर की बात है, वो अपने पर्सनल एक्सपेंस चलाने के लिए personal loan की तलाश करते हैं आज की डेट में। और वहाँ पे अगर जिस व्यक्ति को दो लाख रुपए की तक की ज़रूरत है उसको पचास हज़ार दिया जाए तो उसके लिए वो सफिशिएंट नहीं है। तो इसीलिए आज की इस वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। इसका एकमात्र कारण ये भी है कि आज हम एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में आपको बताने वाले हैं जहाँ से आप लोग एक लाख नहीं, दो लाख नहीं, मैक्सिमम फाइव लाख रुपये तक का, यानी पाँच लाख रुपये तक का लोन apply कर सकते हो। और एकदम सच है, ये हम आपको लाइव apply करके दिखाएंगे तो आपको पूरा भरोसा भी हो जाएगा। और साथ में दूसरा फायदा ये होगा कि आपको कैसे लोन को apply करना होगा इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अक्सर यहाँ पे देखा गया है कि जो ज़्यादातर लोग जो है लोन्स के बारे में बता तो देते हैं, इस प्लेटफॉर्म पे जाओ, ऐसे कर लो, लोन apply हो जाएगा, लेकिन लाइव apply करके कोई नहीं दिखाता। देखो होता ये है बेसिकली कि हर कोई जो है पढ़ा लिखा नहीं हो सकता, हर किसी को समझ में नहीं आता कि कौन सी डिटेल्स को कहाँ फिल करना है, तो हम ये बता सकते हैं एटलीस्ट, इसलिए वीडियो हमारी थोड़ी सी लंबी हो जाती है, लेकिन अगर आप उसको पूरा वॉच करते हैं तो डेफिनेटली आप लोग बहुत ही आसानी से लोन apply कर सकते हैं, जो कि इस वीडियो से पॉसिबल है। और दूसरी बात तो ये है, आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। जिस फोन से आप लोग इस वीडियो को वॉच कर रहे हो ना, उसी फोन से आप लोग इस लोन को apply कर सकते हो। तो यानी कि और आपको क्या चीज़ चाहिए, एक चीज़ चाहिए, वो है आपको अपना बेसिक डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट्स होना बहुत ज़रूरी है जिसके बेसिस पे लोन मिलेगा। और डॉक्यूमेंट्स का नाम सुन के घबराओ मत, बेसिक डॉक्यूमेंट की बात बोली है, जैसे कि आपका पैन कार्ड, दूसरा आधार कार्ड, ये दो बेसिक ऐसे डॉक्यूमेंट है जिनके बेसिस और बिहाफ पे आप लोगों को लोन apply करना होगा और लोन इसी के जरिए मिल जाएगा। और साथ ही में आपको चाहिए आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स, जिसमें आप लोगों को अपना लोन अमाउंट रिसीव करना होगा। That's it. इसके अलावा किसी चौथे या पांचवें डॉक्यूमेंट की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। बाकी एक चीज़ कहना चाहता हूँ, ये वीडियो अगर आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव एक्चुअली में है भी। और यहाँ पे मेन बात यह है, apply करने का पूरा स्टेप बाय स्टेप ब्लूप्रिंट बताया गया है, तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत करना। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो definitely you can like this video, क्योंकि जब आप लोग हमारी वीडियो को लाइक करोगे तो हमें फीडबैक मिलेगा। You can share this video to all your friends. Subscribe कर सकते हो ऐसी डेली कमाल की वीडियोस को देखने के लिए। और नीचे कमेंट बॉक्स पे आना है, यहाँ पे आपको लिखना है सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम, किस जगह से वीडियोस को वॉच कर रहे हो, लोन लेने का कारण क्या है, कमेंट्स में लिख के हमें बता देना है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो और जानते हैं कि कैसे आप लोग एक trusted platform and RBI and NBFC registered platform के हेल्प से जो है कैसे मैक्सिमम फाइव लाख रुपीज़ और मोर देन इससे भी ज़्यादा रुपये तक का जो है लोन कैसे apply कर सकते हो और कौन कौन से स्टेप्स को आपको फॉलो करना होगा। तो बता दूँ, ये है हमारी मेन वीडियो जो कि फिलहाल आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं। वीडियो के जस्ट नीचे ये होता है टाइटल। ये जो टाइटल है आप लोगों ने सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। टाइटल पर क्लिक करते ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलता है, जहाँ पर आपको थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है और ऊपर बढ़ते ही यहाँ पे आपको देखने को मिलती है एक Website Link जिसको मैंने यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है। तो ये जो Website Link देखने को मिल रही है, आप लोगों ने सबसे पहले इसी Website Link पर क्लिक करना है, क्योंकि जैसे ही आप लोग इस Website Link पे क्लिक करते हैं ना, तो लिंक आपकी जो है ऑटोमेटिक गूगल के वेब सर्च ब्राउजर से ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट कर जाती है और आपके सामने शो करता है गूगल का एक सर्च रिजल्ट। तो ये जो गूगल का सर्च रिजल्ट है ये तभी शो करेगा जब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे जाके जब आप लोग क्लिक करते हो और जब लिंक से ऑटो रीडायरेक्ट करोगे तब आप लोगों के सामने सर्च रिजल्ट शो करेगा। जहाँ पे आपके सामने जो टॉप पे फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही है Loanpaao डॉट इन की, सिंपली आप लोगों ने इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। क्यों? क्योंकि आज हम इसी वेबसाइट की हेल्प से जानने वाले हैं कैसे आप लोग लोन apply करने वाले हो और इसके मेथड्स को यूज़ करने वाले हैं। तो सिंपली कह सकते हो कि आप लोगों ने इस वेबसाइट पर विजिट करना होगा और जब आप लोग इस वेबसाइट पे सक्सेसफुली तरीके से विजिट कर जाते हो तो आपका पहला स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। अब हम बढ़ेंगे अपने सेकंड स्टेप की ओर, जानते हैं अब आपको क्या करना होगा। तो आपके फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग डेली बेसिस पे यूज़ करते होगे। जैसे मेरे फ़ोन में यहाँ पे दिखा दूँ, क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, इसको मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ। आपके फ़ोन में भी जो भी कोई ब्राउजर है आप उसका सिंपली यूज़ कर सकते हो। करना क्या है, आप लोगों ने अपने फ़ोन का कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे ही ब्राउज़र ओपन करोगे जाहिर सी बात है गूगल का जो वेब सर्च इंटरफेस है वो भी खुल जाएगा। जहाँ पे गूगल का ये जो सर्च बार है आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही अब मैं जो यहाँ पे आपको वर्ड बता रहा हूँ, इस वर्ड को जा करके आप लोगों ने सर्च करना है गूगल के वेब ब्राउज़र पे, जो कि है Loanpaao डॉट इन। और जैसे ही आप लोग इस वर्ड को जाके सिंपली सर्च करोगे ना, आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा। तो मैं एक बार आपको जूम करके दिखा दूँ कि मैंने एग्जैक्ट क्या सर्च किया है, तो आप लोग ध्यान से देख सकते हैं। पहले तो इस कीवर्ड को, ये मैंने लिखा है Loanpaao डॉट इन, इसको मैंने जिस तरीके से लिखा है ना, आप लोगों ने भी जाके एग्जैक्ट ऐसे लिखना है। इस वर्ड को लिखने में आप लोगों ने कोई गलती या मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी, वरना गलत प्लेटफॉर्म पे भी जा सकते हो। ध्यान रखना इस बात का बहुत ज़्यादा केयरफुली तरीके से। Loanpaao डॉट इन जैसे लिख के आप लोग सिंपली सर्च करते हो, गूगल का सर्च रिजल्ट आएगा, जहाँ पे आपको ये जो फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही है, सिंपली आप लोगों ने इस वेबसाइट पे क्लिक करना है, क्योंकि आज हम इसी वेबसाइट की मदद से जानेंगे कैसे आप लोग personal loan लेने वाले हो मैक्सिमम फाइव लाख रुपीज़ तक के लिए, और फ्लेक्सिबल लोन होगा वो आपके लिए। तो इसके लिए आपको वेबसाइट पर कर देना होगा टैप। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पर टैप कर दोगे, आपको थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ पे हमारे सामने हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है Loanpaao डॉट इन की। होम पे जैसे रहेगा हमारे सामने हमारी वेबसाइट का। इसके बाद आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड में दिखेगा आपको थ्री बार्स का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही आपके सामने काफ़ी अलग अलग लोन के ऑप्शंस मिलते हैं, जिनमें यहाँ पे आपको जो app loan का ऑप्शन दिखे आपको इस पर टैप करना है। तो जैसे ही आप लोग इस app loan के ऑप्शन पर टैप करते हो, एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड आर्टिकल जो है वो शो होने शुरू हो जाएंगे आप लोगों के फ़ोन में। इसके बाद राइट साइड में सर्च बार है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो मैं आपको वर्ड बताने वाला हूँ, आप लोगों ने वेबसाइट पर भी जाके सेम यही वर्ड सर्च करना है, जो कि है Money View। ठीक है, तो Money View डाल के आपको सिंपली जो है सर्च करना होगा। जैसे ही आप लोग Money View डाल के सिंपली सर्च कर दोगे, आपके सामने आर्टिकल आ जाएगा Money View loan app se loan kaise le और loan kaise apply kare. और यही वो लोन प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से आज आप जानने वाले हैं कैसे आप लोग लोन लेंगे Money View एप्लीकेशन की मदद से, और यही वो ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है। तो सबसे पहले ये जो आर्टिकल हमने अंडरलाइन किया हुआ है, आप लोगों ने इस आर्टिकल पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग आर्टिकल पे क्लिक करोगे आर्टिकल ओपन होगा, जानकारी मिलेगा money view money view application क्या है, Money View loan app से लोन कितना मिलता है, कैसे apply करते हैं लोन। तो सबसे पहले बात करते हैं अमाउंट्स की। तो यहाँ पे ten thousand to five lakh rupees तक का लोन मिलेगा। फ्लेक्सिबल लोन अमाउंट है तो बहुत ज़्यादा आसान होगा आप लोगों के लिए लेना। दूसरा होगा कि यहाँ से लोन को कैसे apply करना है, तो वो स्टेप्स यहाँ पे आपको बताए जाएंगे। और यहाँ पे तीसरी चीज़ इन्फॉर्मेशन की बात की जाए तो यहाँ पे Money View loan app से लोन apply करते वक्त documentation, eligibility criteria, processing fees, hidden charges, loan repayment methods और बहुत सारी ऐसी बातें और इन्फॉर्मेशन जो किसी भी कस्टमर को जाननी चाहिए वो सारी की सारी इस आर्टिकल में मैंने मेंशन की हुई है, ताकि आप लोगों के मन में कोई भी डाउट्स ना रहें। इसके बाद नीचे मिलता है आपको ये apply नाउ का बटन, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ ही आप लोग पहुंच जाओगे Money View एप्लीकेशन के मेन इंटरफेस में एंड वहाँ से आपको लोन को कैसे प्रोसीड करना होगा इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो डेफिनेटली आपको इस apply नाउ के बटन पर कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग apply नाउ के बटन में सिंपली टैप कर दोगे आपके सामने खुल के आ जाएगा Money View लोन्स एप्लीकेशन का मेन इंटरफेस। और सबसे पहले बता दूं जो भी इनके terms and condition, privacy policy, user agreements pages या फिर जो भी टर्म्स एंड कंडीशन पे आपको टिक मार्क करके इनको एक्सेस को पाना हो तो सिंपली आपको जो है सब पे टिक मार्क करके और एग्री एंड कंटिन्यू कर देना होगा, जिससे इनके जो भी टर्म्स एंड कंडीशन उनको एक्सेस मिल जाए और जिसकी वजह से आप इस एप्लीकेशन का जो है प्रॉपर यूज़ और एक्सेस ले सकें। थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और यहाँ पे सबसे पहले आपके सामने कुछ यहाँ पे पेजेस देखने को मिलेंगे जहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी और यहाँ पे गेट स्टार्ट भी करना होगा। तो पहले बताया जाएगा फ्लेक्सिबल लोन अमाउंट आपको दस हज़ार से पाँच लाख के बीच में मिलेगा। बहुत जल्दी जो लोन है आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाता है और कन्वीनियंट प्रोसेस है। दूसरा यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पे एप्लीकेशन परमिशन की रिक्वायरमेंट दी जाती है और आपसे रिक्वायरमेंट मांगी जाती है तो सिंपली आपको अलाउ एक्सेस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद बात आती है लोन के ऑफर्स को पाने के लिए। कुछ यहाँ पे रैपिड फायर क्वेश्चन की तरह यहाँ पे आपको सिंपली उस कुछ ऑप्शंस को चूज़ करके जो है अपनी इन्फॉर्मेशन देनी होती है एक तरीके से। जैसे सबसे पहले पूछा जाता है यहाँ पे आपकी इंप्लॉयमेंट टाइप क्या है, वो बताने के बाद और कुछ और बेसिक सवाल बताने के बाद यहाँ पे आपको जो है लोन ऑफर्स बता दिए जाते हैं। और यहाँ पे कुछ एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया सेट की जाती है, जैसे कि यहाँ पे जो भी लोग जो है दिल्ली मेट्रोस और मुंबई दिल्ली एनसीआर जैसे इलाकों में रहते हैं वहाँ पे पच्चीस हज़ार मिनिमम सबकी सैलरी होनी चाहिए। नॉन मेट्रो सिटीज़ के लिए पंद्रह हज़ार है और अदर मेट्रो सिटीज़ के लिए बीस हज़ार रुपये तक की मिनिमम सैलरी रिक्वायरमेंट है, तभी आप लोग लोन ले सकते हो। ठीक है, कंपनी का नाम, मंथली इनकम बतानी है और कैश में मिलता है पैसा, चेक में मिलता है या ऑनलाइन जैसे भी कौन से बैंक में, और क्या आपको जो आपको सैलरी देते वक्त कोई पीडीएफ फॉर्मेट में जो है बैंक स्टेटमेंट दी जाती है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आपको बतानी पड़ेगी। लोन लेने का पर्पस बता के कंटिन्यू के बटन पर टैप करना है। अब बारी आती है पर्सनल इन्फॉर्मेशन की, जहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम डालना है as per your PAN card, ध्यान से। इसके बाद जेंडर बताना है, डेट ऑफ बर्थ भी आपको अपने पैन कार्ड के अकॉर्डिंग बताना है और एड्रेस का पिन कोड जो कि सिक्स डिजिट का होगा वो, एजुकेशन लेवल बता के यानी कितना पढ़े लिखे हो, ग्रेजुएशन या फिर उससे भी आगे, और PAN card number most important ten digit का आपका नंबर ये बताना है और सिंपली आपको प्रोसीड कर देना होगा। इसके बाद आपको आपके लोन के ऑफर दिए जाते दे दिए बता दिए जाएंगे कि आप इतने लोन के लिए एलिजिबल हो। सपोज करो आप पाँच लाख में से चार लाख पचास हज़ार के लिए एलिजिबल हो, आप इतने में अगर सेटिस्फाइड हो तो प्रोसीड कर सकते हो। आधार कार्ड, पैन कार्ड की फोटो अपलोड करनी है और बैंक अकाउंट की डिटेल्स डाल के सबमिट करने पर टैप कर देना है। आपका लोन जो है सिंपली apply हो जाएगा Money View एप्लीकेशन की मदद से। तो उम्मीद है इस वीडियो में समझाएगी चीज़ आपको पसंद आई होगी। कोई भी सवाल है नीचे कमेंट से पूछे, डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक है, फॉलो भी कर सकते हैं। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Tata, good bye, take care.